जेहिंद फ्रेंड्स, once again you are welcome to Mission Air Force तो दोस्तो इस वीडियो में यहाँ पे आपके exam से related आपका भी doubt बन रहा है कि यहाँ पे press notification है जो बहुत ही viral हो रहा है उसका बारे मैं भी यहाँ पे clarification करूँगा और जो आपके exam dates है, क्या वो आगे जा सकती है और यदि यह आपकी 12 July जो है exam date रहती है तो आपको किस प्रकार से जो preparation है वो मैं अपनी जो strategy है वो आपको बताने वाला हूँ तो चलिए friends start करते हैं तो देखें सबसे पहले तो बात करते हैं आपकी exam date की तो जैसे कि आपको पता है कि official यहाँ पे notification आ चुका है और इसके पे मैंने वीडियो तो नहीं बनाई थी लेकिन यहाँ पे आपको community पे update कर दिया था तो देखें जो आपका यहाँ पे exam है वो 12 से 18 July के बीच में यहाँ पे schedule किया गया है और 99% यह आपका यहाँ पे fix है fix 99 के आप पई 100% यहाँ पे मानके चलिए कि यह fix है देखे fix क्यों बता रहा हूँ मैं यह देखें क्योंकि यहाँ पे air forces से आगे इसलिए नहीं ले जाने वाला है या फिर कहूं कि इसको इतनी जल्दी करने का region क्या है क्योंकि आप सभी जानते हो कि इस बार आपको time बहुत ही कम दिया गया है और यहाँ पे तुरंत जैसे ही आपको notify किया जाता है कि site पे visit करते रहिए लगातार आपके exam से related July में exam होगा और दूसरे दिन आपको यहाँ पे date दे दी जाती है तो आपके admit card है वो भी यहाँ पे बहुत जल्द आने वाले है साथ से आठ दिन के पहले आपके यहाँ पे जो admit card है city और जो आपका यहाँ पे date है वो 100 होने लगेगा तो देखें जो आपके exam dates है वो भाई यह confirm है क्योंकि जो covid की third wave है जी यहाँ तो आप सभी को पता है कि जो covid की third wave है उसमें delta plus जो variant है वो यहाँ पे होने वाला है बहुती खतरनाख तो इस covid की third wave है इससे बचने के लिए यानि कि जो covid की third wave है उसके कुछ cases जैसे कि राजस्तान हो गया है महाराष्टर है यहाँ पे कुछ cases निकलने शुरू हो गये है covid third delta plus virus के तो इसलिए जो variant है वो यह बहुती खतरनाख है तता जो आगे चलके जैसे lockdown की परिस्तितिया फिर से बन सकती है तो जो exam है आपको बहुत आगे तक जा सकता है मानके चले नौमबर दिसंबर तक भी यह आगे जा सकता है तो इसलिए एरफोर्स यहाँ पे बहुत जल्दा आपका exam करवाने वाला है मुझे personally यह लगता है और भी काफी factors हो सकते हैं आप comment में बता सकते हो आपको क्या लगता है लेकिन यहाँ पे यदि valid region की बात करूँ तो यह हो सकता है तो देखे अब बात करते हैं कि आपके यहाँ पे strategy क्या होने जी है तो देखे जैसा कि मैं यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ आज यहनि 26 को और इस 27 को मैं यहाँ पे अब लिस करूँगा तो 27 के बाद यहाँ पे आपके पास लगबग बात करूँ तो 12 से 13 दिन का यहाँ पे time आपके पास है तो देखे आप क्या कर सकते हो कि जो भी आपने अभी तक पड़ा है जी हैं दोस्तों जैसा कि मान के चली आपने 60%, 50% या 70% हो सकता है किसी ने 90% या 100% भी स्लेबस कवर कर लिया हो तो 100 कहना इसलिए मुश्कल है क्योंकि जो आपका competition है उसका स्लेबस कभी भी complete नहीं होता है आप join कर लेते हो तभी आप यह नहीं कह सकते कि आपका स्लेबस complete है और 50% वालों को तो मान के से लिए कि यदि वो सोचते हैं कि 50 से मैं 100 तक ले जाओंगा यानि कि 50 से 100 तक ले जाओंगा इस 10 या 15 दिन में तो भाई ये बिल्कुल गलत हैं ये सब जुटी बाते हैं तो आप क्या कीजिए कि आपका जितना भी स्लेबस हो गया जितना अपनी cover कर चुके हो अभी तक उसको भाई revision कीजिए क्यों मैं ये revision के लिए बोल रहा हूं तो देखें उसको यदि आप revision नहीं करोगे और कुछ नया पढ़ने में ये जो time है उसको निकाल दोगे तो आप क्या करोगे 70% से आप 80 या 90% तक तो ले जा सकते हो अपनी जो preparation है उसको लेकिन revision के अभाव में ये सारा का सारा क्या है वेर्थ है क्यों वेर्थ है क्योंकि यहाँ पे जो आपका exam है वो revision मांगता है और जिस topic का आप revision नहीं करके जाओगे वहाँ पे problem होने वाली है तो revision साथ के साथ कीजिए और जो new topics हैं देखिए इस प्रकार से divide आप कर सकते हो जैसे कि आप माने 8 से 10 गंठा यहाँ पे study कर रहे हो तो इसमें क्या है कि 2 से 3 गंठा आप new topics को दीजिए और बाकी जो आपका time है वो सभी revision के लिए दीजिए यानि कि revision ज्यादा से ज्यादा क के साथ साथ यहाँ पर आप देखते हो कि कितना score कर रहे हो किस topic में आपकी कमी है यह भी यहाँ पर test series आपको बताती है तो परिक्सयाप पर यहाँ पर बात करूं तो परिक्सयाप पर दोस्तों new updated जीहां दोस्तों rearrange आपके लिए प्रेक्टिसेट जुलाई इस पेसल लांच इस बार इन्होंने exam oriented यहाँ पर personally मैंने चेक किया है इनकी practice sets को उसके बाद यहाँ पर मैं आप सभी को recommend कर रहा हूं तो आप दोस्तों यहाँ पर परिक्सयाप पर प्रेक्टिसेट पाई कर सकते हो जुलाई special और दिन में एक से दो प्रेक्टिसेट आप यहाँ पर लगाई ठोड़ेगा practice maximum कीजिएगा और जो यहाँ पर marathon classes आरब में यह नहीं कहता कि marathon classes वगेरा गलत है लेकिन हो सके तो इनको offline mode पर देखिए यानि कि online मत देखिए क्योंकि इसमें बहुत सारा time खराब होता है जैसे teacher मान के चलिए पढ़ाते पढ़ाते किसी student पर बात करने लगता ह है किसी और कुछ-कुछ भी बात होती है तो इसमें आपका time बहुती ज़्यादा यहाँ पर waste होता है तो यह तो आप download करके वीडियो को देखिए या फिर जो offline mode है उस पर देखिए तो download करके जब आप देखोगे तो इस पर add वगेरा भी सो नहीं होगे तो यह आपके लिए time बचाएगा बस यहीं है बाकि आप मेरी वीडियो भी download करके देख सकते हो ताकि यहाँ पर आपको जो time है वह आपका बच सके तो चलिए दोस्तों यह सब इस वीडियो में जानका रही थी और आपकी exam dates यहाँ पे July में ही होने वाला है आपका exam मानके चलिए 100% तो जो आपकी तयारी है उसको यहाँ पे push कर दीजिए जितनी limits है आपकी उससे ज्यादा beyond limit जितनी भी आपकी preparation है उसको practice करते रहे और यहाँ पे continue रखिए तो चलिए मिलते है next वीडियो में और यहाँ पे भी आपको practice कराने वाले हूँ चैनल पे तो देखे subscribe आप कर सकते हो और bell icon भी आप सकते हो